BPSC का जो 2023 में 68वां जो हुआ था उसका ये वन लाइनर है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा हार्ड भी है और स्लो भी है। इसी तरह 2023 में जो टीचर का होता है उस पर भी क्वेश्चन है जो कि आपको ज़रूर पढ़ लेना चाहिए, जो कि सार संग्रह न्यू वाला जो लाया हूँ उस पर अपडेट है, ठीक है। जो कि 2024 में भी जो हुआ उसका भी करवा दूंगा, तो आप बस ध्यान से सुनते जाइएगा और सिर्फ सुनते रहेंगे और देखते रहेंगे, ठीक है। तो चलिएगा फर्स्ट और रेविट जीके की तरह चलेंगे। और होली ख़त्म हो गई है, होली के बाद जो कंटिन्यू चलने वाला था वो चलेगा। अब आ जाइए आप लोग, बैक हो जाइए और तैयारी में लग जाइए, क्योंकि बिहार एसएससी का अपडेट जल्द आने वाला है और आएगा तो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे आपको ज़रूर से ज़रूर बताऊंगा, तो तैयार रहेंगे। और teligram पे आप कुछ भी पूछ सकते हैं। चलिएगा आगे चलेंगे, पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं, है ना। भारतीय उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग कब शुरू हुआ? देखिए डेट भी पूछने लगा अब तो पूछ रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप में लोहे का जो है प्रयोग कब शुरू हुआ, तो 3000 वर्ष पूर्व में हुआ, ठीक है, तीन हज़ार वर्ष पूर्व में हुआ। आगे सवाल है यहाँ पे देख सकते हैं, प्राचीन काल में गंगा के दक्षिण क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो मगध कहते हैं। क्या कहते हैं? मगध कहते हैं। आप स्पीड करके बाद में देख लीजिएगा, जब आपका वीडियो मन करेगा तो देख लीजिएगा, ठीक है। तो अभी जो है सुनते चलेंगे। दूसरी शताब्दी के आसपास रचित संस्कृत के शिलालेख के अनुसार सुदर्शन झील एक कृषि जलाशय, सुदर्शन झील एक कृषि जलाशय की मरम्मत किसने की थी? तो याद रखिए रुद्र दमन ने की थी। अगर आपसे पूछेगा जैसे सुदर्शन झील की बात की मरम्मत कौन करवाया, तो रुद्र दमन ने करवाया था, ठीक है। या कृषि जलाशय की बात होगी तो, ठीक है। आगे चलेंगे, मैं आराम आराम से करूंगा, ठीक है। बाद में आप स्पीड करके देख सकते हैं वीडियो, ठीक है। इसका प्लेलिस्ट भी बना रहता है और बना हुआ है सार संग्रह का, ठीक है। ये न्यू बुक है सार संग्रह का, जो कि इसका छोटा सा अंश है, या, याद रखिएगा, जो कि मैं एक पढ़ा चुका हूँ, अगर नहीं देखे तो देख लीजिएगा। झांसी के पास देवगढ़ का मंदिर, ठीक है। यहाँ पे एक क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन में ही बहुत सारा क्वेश्चन है। आगे झांसी के पास एक देवगढ़ का मंदिर है, ये क्लियर हो गया। और इलाहाबाद के पास एक गढ़वा मंदिर है। तो अगर आपसे पूछेगा कि देवगढ़ का मंदिर कहाँ है, तो झांसी में। इलाहाबाद का मंदिर जो है कहाँ है, मतलब इलाहाबाद में कौन सा है, गढ़वा मंदिर है। में बनी जो मूर्तियाँ हैं, बनी जो मूर्तियाँ हैं किस कला के महत्वपूर्ण अवशेष हैं? तो याद रखिएगा ये गुप्त काल में बना था, जो झांसी में जो बना है मंदिर और इलाहाबाद में वो गुप्त काल में बना था, ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, आगे सवाल यहाँ पे देखिएगा, थोड़ी बाहरी आवाज़ों को इग्नोर करना होगा, ठीक है, याद रखिएगा। किसने हुमायूं को एक प्रस्ताव दिया था, हुमायूं को एक प्रस्ताव दिया था कि यदि उसे बंगाल पर अधिकार करने दिया जाए, मतलब शेरशाह ने बोला था कि हमें अगर बंगाल पर अधिकार करने दिया जाए तो वह बिहार को समर्पित कर देगा, मतलब बिहार को हुमायूं को दे देगा।
और 10 लाख दिनार की वार्षिक श्रद्धांजलि अर्पित होगा, मतलब करेगा भी, मतलब देगा, शेरशाह सूरी बोला था। तो कौन कहा था? शेर खां। शेर खां का नाम ही है शेरशाह सूरी। हुमायूं को देने के लिए बोला, लेकिन हुमायूं नहीं माना था तो युद्ध कर दिया। ठीक है, आपको पता है हिस्ट्री। चलेंगे यहाँ पे देखिएगा कि प्रथम बार संघर्ष के तरीकों के रूप में स्वदेशी एवं बहिष्कार किसके दौरान अपनाया गया था? मतलब बहिष्कार या स्वदेशी जो थे तरीके को अपनाया गया तो वो बंगाल के विभाजन के दौरान अपनाया गया था। ठीक है, एक शॉर्ट वीडियो चल रहा है जिसमें क्वेश्चन पूछा जाता है, 20 से 18 सेकंड से 20 सेकंड में पूछा जाता है, आप ज़रूर से ज़रूर जवाब देंगे। ठीक है, हमेशा चल रहा है, याद रखिएगा। किस प्रसिद्ध शासक ने अपनी माता के नाम पर विजयनगर के पास, विजयनगर कहाँ है? कर्नाटक का क्षेत्र था, है ना, तो विजयनगर के पास नागालपुरम की एक उपनगरी बस्ती की स्थापना की थी। कौन किया था भाई माता के नाम पे? तो वो कृष्णदेव राय ने किया था, याद रखिएगा। किसने? कृष्णदेव राय ने। ठीक है, यहाँ पे देखिए आप ध्यान रखिएगा, ये पूछेगा विजयनगर के पास कौन सा, तो नागलपुरम, जो कि कृष्णदेव राय ने स्थापित किए थे बस्ती, याद रखिएगा। किनके नाम पे? अपनी माता के नाम पे, याद रखिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि तबकत तबकात ए अकबरी, याद रखिएगा तबकात ए अकबरी, जिसे कभी-कभी अबुल फजल के अकबरनामा से अधिक विश्वसनीय माना जाता है, किसके द्वारा लिखा गया था? किसके द्वारा लिखा गया था? तो याद रखिएगा निज़ामुद्दीन अहमद के द्वारा लिखा गया था, ये ध्यान रखना है। किसके द्वारा? निज़ामुद्दीन अहमद के द्वारा लिखा गया था। क्लियर? आगे चलेंगे। आगे सवाल क्या है कि दिल्ली सल्तनत के दौरान मुकदमा या चौधरी, ठीक है, मुकद्दम, मुकद्दम बोला जाता था, मुकद्दम या चौधरी पद का इस्तीफा, सॉरी इस्तेमाल किन के लिए किया जाता था? इस्तेमाल किन के द्वारा किया जाता था? जैसे चौधरी का उपाधि चाहिए या मुकद-, मुकद्दम का उपाधि चाहिए, तो इस तरह का उपाधि जो दिल्ली सल्तनत के दौरान चला था वो किन के, मतलब किन के लिए हुआ था? तो गांव के सरपंच के लिए होता था। किसके लिए? गांव के जो सरपंच होते थे उनके लिए चौधरी का उपाधि होता था। आगे चलेंगे। आगे ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, एकदम स्टार लगा लीजिए, ठीक है। यहाँ पे क्या है कि 1906 ईस्वी में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इंग्लिश में बोला जाता है आईएनसी, ठीक है, याद रखिएगा, के कलकत्ता अधिवेशन में भारत के लिए स्वराज का झंडा किसके द्वारा फहराया गया था? तो किसके द्वारा फहराया गया? तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा फहराया गया था, ठीक है। एक नए तरीके से मैं पढ़ा रहा हूँ, कैसा लग रहा है ये ज़रूर से ज़रूर कमेंट करेंगे, ठीक है। बाहरी आवाज़ों को थोड़ा इग्नोर करना पड़ेगा मेरे दोस्त, जैसी सुविधा है उस हिसाब से मैं कर रहा हूँ। आपका हेल्प और मदद हुआ तो मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ।
अब देखिए 2023 का तो बत-, मैंने बताया ही। चलिए आगे क्वेश्चन, बड़ा बड़ा क्वेश्चन है, ये ध्यान रखना है। आप क्वेश्चन को आराम से पढ़ रहे हैं इसलिए कि आप बाद में स्पीड करके देख लीजिएगा, ठीक है। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राज्यों, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जो है भारतीय राज्यों, राज्यों में एक समानांतर आंदोलन शुरू किया गया था, उसका नाम जो है क्या था? तो याद रखिएगा प्रजा प्रमंडल आंदोलन था। अब देखिए जैसे उसका नाम क्या था, ठीक है, तो आप जान गए प्रजा प्रमंडल आंदोलन था। लेकिन ये जो भारतीय राज्यों का जो हिस्सा था जहाँ स्वतंत्रता संग्राम शुरू हुई थी, तो वो याद रखिए कश्मीर निज़ाम और हैदराबाद जो है त्रावणकोर आदि जैसे भारतीय शासकों द्वारा ये शासित राज्य था, याद रखिएगा, ठीक है। इसलिए मैंने इसको पढ़ा नहीं था, बाद में पढ़ा, ठीक है। ये क्वेश्चन सिर्फ इजी था लेकिन घुमाया था इसलिए थोड़ा सा हार्ड हो गया था लोगों को। आगे सवाल देखिए, अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा किस पत्रिका को संपादित किया गया था? अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा एक पत्रिका थी, संपादित किया गया था, वो कौन सा था? तो याद देखिए अल हिलाल था। क्या नाम है? अल हिलाल नाम है। क्या नाम है? अल हिलाल, ठीक है। आगे देखेंगे, आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक सन्यासी जो फिजी, एक सन्यासी था जो फिजी में एक गिरमिटिया मजदूर के रूप में काम करने के बाद, गिरमिटिया एक मजदूर के काम कर रहे थे, करने के बाद उस जिले में अपनी पीठ पर तुलसीदास कृति रामायण की, तुलसीदास जो कृति किए थे, लिखे थे रामायण की एक, एक प्रति लेकर, प्रति लेकर, लेकर आया था वहाँ से, फिजी से, ठीक है, जिससे वह ग्रामीण श्रोताओं को छंद सुनाता था। यह किस किसान का जिक्र करता है? तो बाबा रामचंद्र का जिक्र होता है, याद रखिएगा। क्या नाम है इनका? बाबा रामचंद्र है, ठीक है, याद रखिएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। एक दो बार अगर मेरी आवाज़ अच्छा ना लगे तो म्यूट करके पढ़ लेंगे, लेकिन पढ़ लेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ, पूछेगा भी। ऑल इंडिया हरिजन संघ की स्थापना जो है 1932 ईस्वी में किसके द्वारा जो है, किसके द्वारा की गई थी? तो याद रखिएगा महात्मा गांधी के द्वारा, है ना। तो ऑल इंडिया हरिजन संघ की स्थापना 1932 में हुआ, किसके द्वारा? तो महात्मा गांधी के द्वारा, ठीक है। इसमें दो क्वेश्चन बने। आगे 20 फरवरी 1947 को प्रधानमंत्री एटली, एटली ने भारत में ब्रिटिश शासन को कब तक वापस लेने की घोषणा की थी? तो याद रखिएगा 1938 तक। तो 38 सिर्फ नहीं बोलना है, जून 1938 तक, ठीक है। क्या बोलिएगा? जून 1938 तक बोलना है, हमेशा याद रखेंगे, जून 1938 तक वापस लेने की बात हुई थी। अब देखिए बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? देखिए बहुत बार पूछा हुआ प्रश्न है। बिहार के प्रथम राज्यपाल अगर आपसे पूछे तो सूर जेम्स डेविस सिप्टन थे। कौन थे? सिप्टन। इनका नाम है सूर जेम्स, जेम्स डेविड सिप्टन, ठीक है, याद रखिएगा।
अब यहाँ पे फिर देखिए Mahatma Gandhi and Bihar, Mahatma Gandhi and Bihar some reminiscence, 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 ठीक है, के लेखक कौन हैं? तो याद रखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, जो कि महात्मा गांधी पे लिखे थे, याद रखिएगा, ठीक है। जैसे ही आएगा महात्मा गांधी एंड बिहार तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आगे चलेंगे, किसने बंगाल में महालवारी बंदोबस्त प्रणाली की शुरुआत की थी? तो वो और कोई नहीं, होल्ट ने किया था, ठीक है। होल्ट देगा नहीं तो देगा मैकेंजी, ठीक है, होल्ट नहीं तो मैकेंजी, ठीक है, याद रखेंगे। यहाँ पे देखिए 1940 ईस्वी में विनोबा भावे ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कहाँ से आरंभ की? तो याद रखिए पवनार महाराष्ट्र से। कहाँ से? पवनार महाराष्ट्र की थी, याद रखिएगा। यहाँ पे आप देखिए 1918 ईस्वी में मोंटफोर्ट सुधारों पर कांग्रेस ने एक महत्वपूर्ण रुख अपनाया, जिसके कारण पुराने उत्तर उदारवादी जो हैं, पुराने उदारवा, उदारवादी अवशेष जो हैं, उदारवादी अवशेष जो हैं जैसे सप्रू, जयकर और चिंतामणि टूट गए। मतलब उदारवादी अवशेष जो है टूट गए। उन्होंने किसका गठन किया था? तो इंडियन नेशनल लिबरल फेडरेशन का गठन किया था। तो ये क्वेश्चन आपको थोड़ा सा समझ में नहीं आया होगा, फिर से ध्यान से सुन लीजिए कि 1918 ईस्वी में क्या हुआ था कि मोंटफोर्ट फोर्ट जो सुधार पर कांग्रेस ने एक महत्वपूर्ण रुख अपनाया अपनाया उस समय टूट गया था। जब रुख अपनाया जिसके कारण पुराने उदारवादी जो जो थे लोग वो टूट गए, ठीक है। तो उसके बाद टूटने के बाद कौन सा गठन किए थे? तो इंडियन नेशनल लिबरल फेडरेशन का गठन किए थे। यही क्वेश्चन था, ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, आगे देखिएगा यहाँ पे सवाल आपका 2023 का तो चल ही रहा है, ये दूसरा आ गया, ठीक है। जितना एक पेपर में होना था वो हो गया, दूसरा है, मतलब दूसरा मतलब कटा हुआ सीधा लाइन है ना उसी का। यहाँ पे देखिए स्वतंत्रता संग्राम के दौरान, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राज्य, ओ ये तो रिपीट हो रहा है, सॉरी सॉरी, ये क्वेश्चन तो करवा चुका हूँ, है ना, आप देखे होंगे। चलिएगा फिर से, ये सब पीडीएफ के माध्यम से मिले, हाँ यहाँ से है फिर से देखिए ये थोड़ा धुंधला है तो ये इतने क्वेश्चन को हम छोड़ देते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को आपको पीडीएफ के माध्यम से पढ़ लीजिएगा, बता भी दूंगा, ठीक है, नहीं तो चलिए हम बता देते हैं, पढ़ लेते हैं, है ना। चलिए यहाँ पे, यहाँ पे क्वेश्चन जो है सुन लीजिए, ठीक है। पंचायती समिति, पंचायती समिति किस स्तर पर एक पंचायती राज्य संरचना का संचालन करती है? तो ब्लॉक स्तरीय निकाय पर। याद रखिएगा मेरे दोस्त, बिहार जैसे ही एसएससी एग्जाम आएगा तो आप विश्वास करें मुझ पर, आपका क्वेश्चन जरूर से जरूर मिलेगा, बस आप तैयार रहें। और हाँ, ये नहीं कर सकते क्वेश्चन आउट हो जाता है क्या हो जाएगा, इस पर तो भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि बिहार में अभी कुछ भी हो सकता है।
तो याद रखिएगा। पंचायती समिति जो पंचायत समिति जो है किस स्तर पर एक पंचायती राज्य संरचना का संचालन करती है? तो ब्लॉक स्तर पर करती है, याद रखिएगा, हमेशा याद रखिएगा ब्लॉक स्तर पे। आगे सवाल देखिए यहाँ पे कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14 में लिखा हुआ है, मतलब 14 मतलब 14 में लिखा हुआ है कि कानून के समक्ष समानता किस देश के संविधान से लिया गया है? तो याद रखिएगा ब्रिटेन से। दिख नहीं रहा होगा तो ब्रिटेन से याद रखेंगे। किससे? ब्रिटेन से, हमेशा याद रखिएगा। कानून का समक्ष समानता जैसे ही बात होगी वो ब्रिटेन से लिया गया है, याद रखेंगे। स्रोत मैं बता चुका हूँ, भारतीय संविधान का स्रोत मैं बता चुका हूँ, नहीं देखें तो देख लीजिएगा। भारतीय संविधान को बनाने में कितना समय लिया था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा दीजिए। तो कितना? दो वर्ष, याद रखेंगे। कितना? यहाँ पे देखिए लिख देता हूँ, दो वर्ष ग्यारह माह, याद रखिएगा अठारह दिन, ठीक है, दिख गया। तो दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन लगे थे भारतीय संविधान को बनाने में, याद रखेंगे। यहाँ पे चलिए थोड़ा सा क्लियर दिखेगा। राज्य का मंत्रिपरिषद, मंत्रिपरिषद जो है सामूहिक तौर पर किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो जैसे ही मंत्रिपरिषद की बात होगी, राज्य के विधान परिषद, मंत्रिपरिषद, राज्य का बात हो रहा है, केंद्र का नहीं राज्य का, तो हमेशा याद रखिएगा विधानसभा के प्रति, प्रति उत्तरदायी होता है, ठीक है। आगे चलेंगे। इसके बारे में अगर पंचायत का मेरा वीडियो नहीं देखें तो देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत बार मैं पढ़ा चुका हूँ, दो बार क्या तीन बार पढ़ा चुका हूँ, देख लीजिएगा। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत पंचायती राज संस्थाओं में चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम कितनी आयु होनी चाहिए? तो इक्कीस वर्ष होनी चाहिए, एकदम डन लग लीजिए, इक्कीस वर्ष होनी चाहिए, ये ध्यान रखना है, ठीक है। आगे सवाल यहाँ पे देखिए कि भारत की क्षेत्रीय सीमा तट से कितनी, कितने समुद्री मील किमी तक समुद्र की ओर फैला हुआ है? तो याद रखिएगा बारह समुद्री मील की ओर फैला हुआ है, लगभग इक्कीस दशमलव नौ किमी है, याद रखेंगे, ठीक है। आगे चलिएगा, ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना होगा। देखिए कौन सी समुद्र, कौन सी समुद्रीय जैव विविधता के दृष्टिकोण से दुनिया का सबसे समृद्ध क्षेत्र है, जिसमें ज्वालामुखी, समुद्रीय तट, निकटवर्ती पर्यावरण के जंगल, समुद्रीय घास, प्रवाल भित्तियाँ, नमक दलदल, याद रखिएगा, और ग्रेग्रो, गैग्रोव, गैग्रो वन होता है ना, गैग्रोव के साथ इक्कीस द्वीप शामिल है। तो वो याद रखिएगा मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व में है, याद रखिएगा। इक्कीस द्वीप, इतना घुमाया ना, सिर्फ इक्कीस द्वीप देता तो इजी हो जाता है, इसलिए इतना क्वेश्चन घुमा दिया जिसमें सब सम्मिलित हैं। मतलब क्या क्या है, तो ज्वार, ज्वारन, ज्वार नद मुख, मुख है, याद रखिएगा, समुद्री तट है, निकटवर्ती पर्यावरण जंगल है, समुद्री घास है, प्रवाल भित्ति है, नमक दलदल है और मैंग्रोव भी बने हैं एक तरह से, क्रय ग्रो वन भी वाला जाता है, याद रखिएगा। ये सब जो जोड़कर एक द्वीप बनता है वो मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व में है, ठीक है, याद रखिएगा। इतना क्वेश्चन है, इसे आगे चलेंगे। म्यांमार के साथ भारत के किन राज्यों की सीमा मिलती है? देखिए म्यांमार के साथ भारत की किन राज्यों की सीमा मिलती है? तो याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मणिपुर की मिलती है। हमेशा ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, एकदम वीवीआई है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे देखिएगा कि ग्रीष्म के अंत में, ग्रीष्म के अंत में, ग्रीष्म के अंत में याद रखिएगा पूर्व मौसमी वर्षा होती है जो केरल और कर्नाटक के तटीय क्षेत्र में एक समान घटना है। इसे स्थानीय रूप में किस नाम से जाना जाता है? तो मैंगो जो है शावर्स, याद रखिएगा मैंगो शावर्स के नाम से जाना जाता है। मैंगो का उस समय सीजन रहता है, याद रखिए। यहाँ पे देखिए अटॉक, अटॉक, ठीक है, में अपनी पहाड़ी यात्रा के अंत में सिंधु नदी अफगानिस्तान की किस नदी से जुड़ती है? अटॉक, ठीक है, तो ये याद रखिएगा काबुल नदी से जुड़ती है, याद रखिएगा किससे? काबुल नदी से। क्षोभ मंडल की अगर बात करें, ज्योग्राफी का मेरा अगर सीरीज देखे होंगे तो ज़रूर से ज़रूर आप पढ़े होंगे कि क्षोभ मंडल का, क्षोभ मंडल जो है की औसत ऊंचाई कितनी है? तो याद रखिएगा तेरह किमी है। कितनी है? तेरह किमी है, हमेशा याद रखिएगा। इधर चलेंगे, पेंजिया से टूटे, पेंजिया से टूटे हुए दक्षिणी महाद्वीपों को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा गोंडवाना लैंड कहते हैं। जैसे ही पेंजिया से टूट गया जो भाग है दक्षिणी महाद्वीप को हम लोग गोंडवाना लैंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। आगे सवाल देखिए, आगे सवाल है आर्टिकल क्षेत्र, सॉरी आर्कटिक क्षेत्र और अंटार्कटिक महाद्वीप किसके निकट स्थित है? तो उत्तर और दक्षिण ध्रुव के निकट स्थित है, बस इतना ध्यान रखना है। आगे चलेंगे, आगे सवाल है कोपेन की वर्गीकरण योजना के अनुसार उत्तर प्रदेश और बिहार किस प्रकार की ज्वालामुखी प्रदेश में आता है? तो सी डब्ल्यू जी में आता है, याद रखिएगा। आगे यहाँ पे देखिए वातावरण मुख्य रूप से किस विकिरण, विकिरण के द्वारा गर्म होता है? तो दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण के द्वारा होता है, हमेशा याद रखेंगे, ठीक है। आगे सवाल है कि किसे समु-, समुदाय विकास के पहले कार्यक्रम के रूप में स्थापित किया गया था? तो राष्ट्रीय विस्तार सेवा के रूप में किया गया था, हमेशा याद रखेंगे। आगे सवाल है कि किसे समिति ने प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 को अधिनियमित करने का सुझाव दिया? तो याद रखिएगा एम बी एस राघवन समिति है, याद रखेंगे एम बी एस राघवन समिति ने दिया था, हमेशा याद रखिएगा। आगे सवाल है कि कौन सी पंचवर्षीय योजना मानव संसाधन विकास पर केंद्रित थी? तो याद रखिएगा आठवीं पंचवर्षीय योजना थी जो कि 1991 से लेकर 1997 ईस्वी तक थी, याद रखिएगा। ठीक है, फास्ट चलेंगे अब थोड़ा। किस बजट में वित्त मंत्री, याद रखिएगा किस बजट में वित्त मंत्री ने उदारीकृत, उदारीकृत विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली की घोषणा की? तो याद रखिए यूनियन बजट के समय की थी, याद रखिएगा, जो कि 1992 से लेकर 1993, जो कि आठवीं पंचवर्षीय योजना के समय की बात कर रहा है, है ना। चलिएगा आगे सवाल है यहाँ पे देखिएगा कि गरीबी रेखा को निर्धारित करने के लिए कौन सा संगठन सर्वेक्षण करता है? तो याद रखिएगा वो है राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यक्रम है, जिसका नाम है N S S O short form, ठीक है, याद रखेंगे। यहाँ पे चलिएगा, ये बहुत ही सॉलिड क्वेश्चन है। किसने उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा खींचने के लिए स्थापित की गई दो सीमा आयोग का नेतृत्व किया? तो वो और कोई नहीं, सिरिल रेडक्लिफ, इसीलिए रेडक्लिफ के नाम से जाना जाता है हमारी सीमा रेखा, भारत पाकिस्तान की सीमा रेखा। ठीक है, आगे चलेंगे। अब चलेंगे थोड़े फास्ट है क्वेश्चन, तो अब बड़े बड़े नहीं है तो फास्ट चलेंगे। पंचायत समिति, ये फिर रिपीट क्वेश्चन हो रहा है, सॉरी वही तो पढ़ा चुका हूँ, फिर रिपीट क्यों। हाँ यहाँ, यहाँ से है, देखिए वो क्या हुआ ना, डबल हो गया है। ठीक है, आगे चलेंगे। यहाँ पे देखिए, चलेगा फास्ट चलेंगे। ध्वनि की तीक्ष्णता किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? तो ध्वनि की तीक्ष्णता अगर आपसे पूछे किसके द्वारा निर्धारित होती है, तो ध्वनि की तरत्व तरंग के कंपन की आवृत्ति पर निर्भर करती है, हमेशा याद रखिएगा। आगे चलेंगे। आगे सवाल है फोटो इलेक्ट्रिक उपकरण डिजिटल अनुप्रयोग के लिए क्या उपयुक्त है? तो याद रखिएगा फोटो वोल्टिक सेल है, याद रखेंगे हमेशा। ठीक है, आगे चलिएगा। आगे है बॉल बेयरिंग। बॉल बेयरिंग का उपयोग स्थैतिक घर्षण को किसमें परिवर्तित करने के लिए किया जाता है? तो वो याद रखिएगा रोलिंग घर्षण के द्वारा किया जाता है, हमेशा याद रखेंगे। आगे चलेंगे। आगे सवाल है कौन सा एक रेडियो धार्मिक तत्व द्वारा उत्सर्जित धनात्मक रूप से अवशोषित जो है अवशेषित कण है? तो याद रखिएगा अल्फा किरण है, हमेशा याद रखेंगे, अल्फा किरण है, हमेशा याद रखेंगे। आगे सवाल है कि केंद्रा जो है केंद्राभिमुखी, केंद्राभिमुखी बोला जाता है बल किसके लिए जिम्मेदार है? तो याद रखिएगा वस्तु को वृत्ताकार पथ पर गतिमान रखने के लिए होता है, हमेशा याद रखना है। आगे चलेंगे। आगे यहाँ पे देखिए किस ऊर्जा परिवर्तन में घर्षण बल शामिल होता है? तो गति ऊर्जा से उष्मा ऊर्जा में जो है क्या होता है, शामिल होता है, याद रखिएगा घर्षण बल। साइंस का चल रहा है, ठीक है। एक संगीत कार्यक्रम में ऑर्केस्ट्रा बजाने से पहले एक सितार वादक जो है सितार वादक तनाव को समायोजित करने की कोशिश करता है और स्ट्रिंग, स्ट्रिंग जो होता है और स्ट्रिंग को उपयुक्त रूप से बांधता है। ऐसा करके, ऐसा करके वह क्या ठीक करने की कोशिश करता है? तो याद रखिएगा अन्य वाद्य यंत्रों की आवृत्ति के साथ साथ सितार स्ट्रिंग की आवृत्ति को क्या करता है, बांधने की, ठीक करने की कोशिश करता है। ठीक है, तो इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं पूछेगा बार बार, है ना। याद रखिएगा कौन सी गैस जो है अपने ग्रीन हाउस प्रभाव से ग्लोब वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग में योगदान करती है? तो याद रखिएगा ग्लोबल वार्मिंग की बात होगी ना, वैसे ही याद रखिएगा carbon dioxide, methane, nitro nitrous oxide और जलवाष्प। याद रखिएगा carbon dioxide, methane, nitrate, nitrous oxide और जलवाष्प, ये हमेशा याद रखिएगा जैसे ही ग्लोबल वार्मिंग की बात होगी। ठीक है, वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत बार पूछता है और इस, इस, इस तीन ऑप्शन में से, चार ऑप्शन में से कोई भी एक ऑप्शन दे देगा और पूछेगा ग्लोबल जो ग्लोबल वार्मिंग का योगदान जो करता है कौन कौन है ग्रीन, ग्रीन हाउस प्रभाव के। ठीक है, तो अगर दे दिया तो अगर आप कंफ्यूज हो गए तो खाली कार्बन डाइऑक्साइड याद करने से नहीं होगा, मीथेन भी याद रखना होगा। अब यहाँ देखिए कि अम्ल धातु कार्बोनेट से अभिक्रिया करके कौन सी जो है गैस मुक्त करती है, तो CO2, हमेशा याद रखिएगा CO2 ही मुक्त कर देगी। यहाँ पे देखिएगा कि H double O, H double O, double C, double O H को कौन सा अम्ल कहा जाता है, तो याद रखिएगा ऑक्सेलिक, ऑक्सेलिक अम्ल कहते हैं, ऑक्सेलिक अम्ल कहेंगे, हमेशा याद रखिएगा। एच वन होगा, डबल ओ होगा, डबल सी होगा, डबल ओ और डबल ए, मतलब वन एच होगा, याद रखिएगा ऑक्सेलिक अम्ल होता है। अब यहाँ पे फिर देख सकते हैं एसिटिक अम्ल की गंध किसके समान होती है, तो सिरका के समान होती है, हमेशा ध्यान रखना है। ठीक है, आगे यहाँ पे देखिए शुष्क एच सी एल जो होता है गैस जो है, शुष्क लिटमस पत्र का रंग क्यों नहीं बदलता है, ये बताइएगा। तो क्यों नहीं बदलता है, इसका सवाल का जवाब देखिए, इतना बड़ा एसएससी में नहीं पूछेगा, याद रखिएगा, BPSC में ये सब पूछता है तो खाली पढ़ लेना है। लेकिन H three O O four को आयन मौजूद नहीं होंगे, लिटमस केवल H three O four ion की उपस्थिति में रंग बदलता है, हमेशा याद रखिएगा, उसकी उपस्थिति में ही रंग बदलेगा, ऐसे नहीं बदलेगा। ठीक है, अब ये देखिए बायोलॉजी से एक क्वेश्चन है कि कंकाल के वह हिस्से जो हड्डियों की तरह सख्त नहीं होते हैं और जो मोड़े जा सकते हैं उसको क्या कहते हैं, तो याद रखिएगा कार्टिलेज कहते हैं। याद रखिएगा मेरे दोस्त, बायोलॉजी का मैं एक भी चैप्टर नहीं छोड़ा हूँ, आप अगर नहीं देखें मेरा प्लेलिस्ट में जाके तो देख लीजिएगा। क्यों इसलिए मैं बायोलॉजी का नहीं छोड़ता हूँ, क्योंकि बायोलॉजी से क्वेश्चन बहुत लोग नहीं पढ़ाते हैं, केमिस्ट्री या फिजिक्स से पढ़ा दिए, बायोलॉजी का छोड़ दिए, अब बायोलॉजी से ही क्वेश्चन बन जाता है और बहुत लोग गलती करके आ जाते हैं, इसलिए मैं बायोलॉजी को सबसे पहले टारगेट किया हूँ। जो चीज़ यूट्यूब पे लोग कम पढ़ाए हैं मैं वो चीज़ ज़्यादा पढ़ा दिया हूँ, अगर नहीं देखें तो देख लीजिएगा।
क्योंकि मैंने सबसे पहले टारगेट प्रीवियस ईयर को किया हूँ, अभी भी करता हूँ, क्योंकि प्रीवियस ईयर ही रिजल्ट देगा बिहार एसएससी में, हम मैं जानता हूँ, या कोई भी एग्जाम की तैयारी करता हूँ। शरीर की प्रतिरोधक क्षमता से जुड़े सबसे महत्वपूर्ण कोशिका कौन सी है? तो याद रखिएगा लिम्फोसाइट है, हमेशा याद रखेंगे क्या है, लिम्फोसाइट। आगे सवाल है मादा एनोफिलिस, ठीक है, मादा एनोफिलिस को मादा क्यूलेक्स से अलग कैसे किया जा सकता है? क्योंकि यह बैठता है अर्ध स्तर, अर्ध स्तर कहिए के साथ एक कोने पर। याद रखिएगा ये क्वेश्चन नहीं उतना पूछेगा, ऐसे पूछेगा कि मादा एनोफिजिया को मादा क्यूलेक्स से अलग कैसे किया जा सकता है। तो अलग कैसे किया जा सकता है वो होता है क्योंकि अलग कैसे करते हैं तो अर्ध स्तर के साथ एक कोने पर अलग हो जाता है, हमेशा याद रखिएगा। ये क्वेश्चन का जवाब ऐसे नहीं था, इस तरह का नहीं पूछेगा, आपको टेंशन नहीं लेना। किसमें परिवर्तन के कारण रंध्र खुलते या बंद होते हैं? तो याद रखिएगा कोशिकाओं में पानियों की मात्रा जो है पानी की मात्रा के तरह से खुलते या बंद होते हैं, याद रखिएगा। किसमें? तो याद रखिए कोशिकाओं में पानी की मात्रा परिवर्तन के कारण होता है, याद रखिएगा। आगे है क्लोरोफ्लोरो, ठीक है, या क्लोरोफिल सूरज के प्रकाश के किस तरंग दैर्ध्य को अवशोषित करता है? तो लाल और नीला, हमेशा याद रखिएगा लाल और नीला। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि सेक्शन पूल के कारण सेक्शन, ठीक है, सेक्शन पूल के कारण पेड़ों में पानी बहुत ऊंचाई तक पहुंच जाता है, जिसका कारण क्या है? तो याद रखिएगा बाष्पो उत्सर्जन है। क्या है? बाष्पो उत्सर्जन है, हमेशा याद रखना है। आगे चलेंगे, कौन सा क्लोरोप्लास्ट का एक लक्षण है जो उसे स्व प्रतिकृति के योग्य बनाता है? तो याद रखिएगा डीएनए और आरएनए है, हमेशा याद रखेंगे। क्या है? डीएनए और आरएनए है, हमेशा ध्यान रखना है। यहाँ पे देखिएगा श्री कृष्ण सिंह द्वारा गठित बिहार की निर्वाचित सरकार जो है, सरकार ने फरवरी 1938 में किस कारण से इस्तीफा दे दिया था? इस्तीफा दिया था, यह कारण पूछता है तो हमेशा याद रखिएगा राजनीतिक कैदियों को छुड़ाने के कारण इन्हें जो है ये इस्तीफा दे दिए थे, याद रखिएगा, ठीक है। इन पे हुआ था कुछ बवाल हुआ था, ठीक है। किसने चंपारण सत्याग्रह के दौरान बिहार में गांधी जी की जान बचाई थी? तो और कोई नहीं, बतख मियाँ, नाम ही है बतख मियाँ, ठीक है। इन्होंने क्या किए थे कि गांधी जी को जान बचाए थे, हमेशा याद रखना है। और होली आप लोग एंजॉय कर लिए होंगे मेरे दोस्त, और मस्ती किए होंगे। अब तो आ जाइए पढ़ने, सब लोग आ जाइएगा, ठीक है, जरूर से जरूर आइएगा, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन खत्म हो गया, यहाँ पे क्वेश्चन और बचा हुआ है, बहुत सारा क्वेश्चन लगता है BPSC में जो जितना पूछा है ना, हाँ यहीं तक है। चलिए ख़त्म करते हैं ना। चलिएगा यहाँ पे देखिए, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने बिहार में किसानों की अगुवाई की? तो याद रखिए स्वामी विद्यानंद, याद रखिएगा स्वामी विद्यानंद का नाम आता है। बिहार की अगर बात होगी तो याद रखिएगा असहयोग आंदोलन के दौरान, असहयोग आंदोलन के दौरान याद रखिएगा। यहाँ पे देखिएगा स्वराज दल की स्थापना बिहार में किसने की थी? तो श्री कृष्णा सिंह ने की थी, याद रखिएगा स्वराज दल का, ठीक है। आगे सवाल है, आगे सवाल देखिए, बिहार का सबसे पुराना गिरजाघर कौन सा है? तो याद रखिएगा पादरी की हवेली को कहा जाता है गिरजाघर, हमेशा याद रखिएगा पादरी के घर को याद रखेंगे। आगे चलिएगा, आगे सवाल है दिवंगत, दिवंगत बाहरी म्यूजिक को सुनते रहेंगे, बाहरी आवाज़ है बेचने आया है, है ना। चलिएगा यहाँ पे देखिएगा, दिवंगत अभिनेता कुमुद दलाल गांगुली, ठीक है, जिन्हें उनके मंचीय नाम, मंचीय नाम अशोक कुमार से भी जाना जाता है, मतलब इनका अशोक कुमार के नाम से भी जाना जाता है, का जन्म बिहार के किस शहर में हुआ था? तो भागलपुर में। ये फेमस है, अभिनेता हैं, याद रखिएगा, ठीक है। ये उस समय का क्वेश्चन है तो ये अभी नहीं पूछेगा, ठीक है, 2023 का क्वेश्चन है ये, लेकिन अब नहीं पूछेगा आपसे क्योंकि करंट में आ गया था ना। 1940 ईस्वी में पटना महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस समाज द्वारा की गई थी? तो याद रखिएगा ये जो पटना में जो महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी, ये भी भी आई क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ये पूछता है। हम लोग जाते हैं ना पटना महिला विश्व, विश्वविद्यालय को देखते हैं, लेकिन स्थापना डेट देखते हैं 1940, लेकिन कौन है नहीं याद है हम लोग को, तो आप पढ़ लेते हैं। Sister of the apostolic कॉर्मे, कॉर्मे, कॉर्मेल नाम ही है, कॉर्मेल, कहीं के कॉर्मिक कर देता है, कॉर्मेल हमेशा याद रखिए कॉर्मेल है, ठीक है। यहाँ देखिएगा, पहला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र बिहार के किस स्थान पर बनाया गया है? तो याद रखिएगा ये दरभंगा में बनाया गया है, कादिराबाद में। और ये याद रखिएगा ये भी स्टैटिक जीके में आता है, याद रखेंगे कादिरा में, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा ये अंतिम क्वेश्चन है, भागलपुर से मिर्जा, मिर्जा चेउकी की ओर रेल मार्ग जो है में बिहार का अंतिम रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो याद रखिएगा वो है रेलवे स्टेशन पीपर पैती, पैती, पीपर पाती भी बोला जाता है, ऐसे पीपर पैंती, ठीक है, रेलवे स्टेशन है जो कि अंतिम है, याद रखेंगे, ठीक है। और आज के लिए इतना ही रखते हैं। और BPSC का ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये BPSC का टीचर पे नहीं है, ये सहायक पे ही है, ठीक है। अब टीचर वाला पे भी मैं करवा दूंगा, जो कि टीचर में जितना क्वेश्चन सामान्य ज्ञान में पूछा है ना वो सारा करवा दूंगा, 2023 में जल्द करवा दूंगा, ठीक है। इससे पहले 2023 में जो बिहार एसएससी का हुआ था पेपर उसका करवा दूंगा, ठीक है। तो ये चलिए कैसा लग रहा है ये वीडियो बताइएगा ज़रूर से ज़रूर कमेंट बॉक्स में। ये बहुत सारा क्वेश्चन है अभी, है ना, देखना ये 2023 का है अभी, ये 2023 का BPSC का है, तो ये नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो आपको पीडीएफ के माध्यम से दे दिया जाएगा। जय हिंद, जय भारत।